हेलो मेरे प्यारे बच्चों, और आ गए हैं आज हम फिर से एक बार आपके लिए नया नया सा फ्रेश फ्रेश सा लेक्चर लेकर, जो कि दिख रहा है आपको क्लास ट्वेल्थ का ट्वेल्थ लेक्चर, और जो भी चल रहा है हमारा आज चैप्टर नंबर सेवन और एवोल्यूशन पढ़ रहे हैं हम। और एवोल्यूशन में जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि हम प्राकृतिक चरण के जो है प्रकार पढ़ेंगे, तो चैप्टर फ्लो आपको पता ही है। आज का जो लेक्चर है वो छोटा सा ज़रूर है लेकिन इम्पॉर्टेंट है, प्राकृतिक चयन के प्रकार। बुक में एनसीईआरटी की बुक की अगर हम बात करें तो वहाँ पे सिर्फ डायग्राम्स बने हुए हैं और उन डायग्राम्स को कैसे समझना है वो आपकी समझ के बाहर होगा, क्योंकि वहाँ पे कुछ लिखा हुआ ही नहीं है। इसीलिए ये टॉपिक इसीलिए इम्पॉर्टेंट है क्योंकि वहाँ पे डायग्राम है और डायग्राम से आपको लिखना क्या है वो आज आपको पता चलेगा कि हम लिखे क्या। डायग्राम भी एक बार आप समझ सकते हैं, हालांकि डायग्राम को समझना भी मुश्किल है क्योंकि वहाँ पे डायग्राम बना हुआ है और फिर उसके बाद लिखना कैसे है वो मेन चीज़ है, तो वो आज इम्पॉर्टेंट रहेगा। सभी को पूरा इसको पूरा वीडियो देखिए क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें आने वाली है। और बुक के साथ में कुछ और एग्जाम्पल्स भी आपको बताऊंगी इसके, ताकि आपको लर्न करने में थोड़ी आसानी रहे। कुछ ऐसे एग्जाम्पल जो हमने पहले पढ़े हुए उसी में से याद करोगे तो थोड़ा सा बर्डन कम हो जाएगा, है ना। Biology वाले तो वैसे ही बदनाम है, बहुत रटना पड़ता है भाया, पर वही अगर हम पुराने दो तीन एग्जाम्पल्स को याद रखेंगे बुक के अलावा वाले तो हमें थोड़ा लोड कम हो जाएगा। तो पढ़ते हैं चयन के प्रकार, या हम बोले इसे तो प्राकृतिक चयन के प्रकार भी बोल सकते हैं। जैसे भी क्वेश्चन आए यही चीज रहेगी। किसी भी लक्षण के निम्न तीन प्रकार के चयन हो सकते हैं। हमने पढ़ा कि डार्विन कहते हैं कि प्रकृति जो है किसी भी लक्षण का चयन करती है, लेकिन प्रकृति ऐसे ही नहीं आज मूड हुआ आज इस लक्षण को चयन कर लिया। प्रकृति अपने हिसाब से कुछ तीन तरह के रूल्स फॉलो करती है, या हम अगर ऑब्जर्व करें प्रकृति को कि प्रकृति कैसे कैसे लक्षण चयन करती है, तो हमें तीन तरह के लक्षण मिलते हैं जो प्रकृति चयन करती है, यानी कि उसका प्रोसेस हमें तीन तरह का मिलता है। क्या है तो ये जो है वो प्रोसेस तीन प्रकार का है। सबसे पहला है दिशात्मक, जिसको डायरेक्शनल सिलेक्शन भी कहते हैं। दूसरा है स्थायित्वकारी यानी कि स्टेबलाइजिंग सिलेक्शन, इसी को हम बैलेंस सिलेक्शन भी कहते हैं। यहाँ पे लिख देती हूं मैं इंग्लिश वालों के लिए एक और वर्ड, बैलेंस सिलेक्शन भी कहते हैं इसको। स्टेबलाइजर समझ में ही नहीं आ रहा होगा, स्थायित्व से भी बैलेंस समझ में आ रहा होगा। और विदारक चयन यानी कि डिसरप्टिव या सेलेक्ट डिसरप्टिव टाइप का सिलेक्शन, ठीक है।
अब क्या है ये कहानियां, तो हम स्टेप बाय स्टेप पढ़ेंगे ताकि आपको याद करने में आसानी हो जाए, ठीक है। सबसे पहले हम पढ़ेंगे स्टेबलाइजर वाला और फिर हिलाएंगे उसको, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले पढ़ते हैं स्थायित्वकारी चयन या स्टेबलाइजिंग सिलेक्शन, और उसी को हम कहते हैं बैलेंस सिलेक्शन या बैलेंसिंग सिलेक्शन, ठीक है। दोनों वर्ड्स आपको याद करने हैं। अगर हिंदी वालों को दूसरा वर्ड देना चाहें तो क्या दे सकते हैं, संतुलनकारी, और उसी का जब हम इंग्लिश ट्रांसलेशन करेंगे तो बैलेंसिंग हो जाएगा। सही लिखे हैं क्या? यस मैम। चलिए आगे आ जाइए। अब क्या है इसमें जरा देखें। स्पष्ट है कि समष्टि के किसी बीज के या माध्यमिक फिनोटाइप के पक्ष में हुआ चयन स्थायित्वकारी चयन कहलाता है। एक परिभाषा है समझने के लिए। समष्टि, समष्टि मैंने आपको समझाया था लास्ट क्लास में, ऐसी किसी पर्टिकुलर एरिया या क्षेत्र में पाए जाने वाली जातियों का समूह या एक जाति का समूह जो आपस में रिप्रोडक्शन कर सकते हैं एक दूसरे से, समष्टि कहलाती है, ठीक है। बार बार आएगा ये वर्ड। अभी जैसे कि मैंने कहा था कि हाइजन विंसनबर्ग के हाइजन विंसनबर्ग, हार्डी विंसनबर्ग का जो हम पढ़ेंगे लॉ, उसमें भी काम में आएगा। समष्टि के किसी बीज के या माध्यमिक फिनोटाइप, माध्यमिक को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, इंटरमीडिएट, ठीक है। तो ये क्या करेगा, माध्यमिक चीज को सेलेक्ट करेगा। देखो कोई चीज बहुत ज्यादा है, कोई चीज बहुत कम है, दोनों के बीच की अगर कोई चीज हो तो हम उसे माध्यमिक कहते हैं या इंटरमीडिएट कहते हैं। और अगर हमें तराजू है, एक तरफ ज्यादा जा, जा रहा है, एक तरफ ऊपर जा रहा है, तो उसकी जो बैलेंस वाली सिचुएशन होती है वही तो बीच की सिचुएशन होती है। तो वर्ड से आपको याद रह जाएगा स्थायित्व, संतुलन, मतलब संतुलन कब होगा, ना तो कोई ज्यादा होगा ना कोई कम होगा। ऐसी सिचुएशन को तो ही हम क्या कहेंगे, बैलेंसिंग। और बैलेंस कब होगा, जब चीज मीडियम रहेगी, यानी कि मध्य में रहेगी। तो इसमें क्या होता है, किसी समष्टि के फिनोटाइप तो समझ गए ना, लक्षण कोई भी जो बाहर से दिख रहा है, तो माध्यमिक लक्षण का चयन किया जाता है, ना तो ज्यादा एक्सट्रीम वाला और ना ही लोअर कैटेगरी का, बीच का कोई सिलेक्शन को प्रकृति जो होती है वो सेलेक्ट कर लेती है। उदाहरण से और अच्छे से समझ में आ जाएगा। यह चयन पर्यावरण के स्थिर रहने वाले कारकों के प्रति समष्टि में अनुकूलनों में सुधार लाता है। अगर कोई बीच की चीज चल रही है तो वो क्या करेगी, प्रकृति उसको बहुत जल्दी चयन करती है और उसमें अनुकूलनों में सुधार होता है, मतलब आगे की वंशागति में उसमें वो अनुकूलन जाता रहता है क्योंकि इंटरमीडिएट है, ठीक है। यहाँ पे लिख दूं क्या मैं, इंटरमीडिएट।
चलिए, स्थायित्वकारी चयन और औसत लक्षणों के पक्ष में तथा अतिकारी लक्षणों का विरोध करता है। ये पॉइंट भी आपको ध्यान रखना है। क्या करेगा भाई, मैंने अभी कहा बीच का सेलेक्ट करना है, तो एक तो ये क्या करेगा, चयन तो किसका करेगा, औसत वाले का। औसत को ही हम माध्यमिक कहते हैं। भाई वर्ड्स अलग-अलग आते रहेंगे, आपको हर वर्ड ध्यान में रखना है कि औसत का मतलब वही एवरेज, और एवरेज को हम मध्यम कह सकते हैं। एवरेज कैसे निकालते हैं, दो को दो है ना चीजों से डिवाइड करके एवरेज निकालते हैं ना मैथ्स में। तो भाई औसत लक्षणों को तो क्या कर लेगा, ये सेलेक्ट कर लेगा एवरेज वाले को। और जो अतिकारी है, अतिकारी को इंग्लिश में क्या कहते हैं, एक्सट्रीम। एक्सट्रीम सिलेक्शन को या सबसे लोअर सिलेक्शन को क्या कर देगा। अब यहाँ पे जो एक्सट्रीम वर्ड है वो दोनों के लिए यूज किया हुआ है। जब भी अतिकारी आएगा इसका मतलब ये नहीं कि सिर्फ हायर वाले की बात हो रही है, एक्सट्रीम का मतलब ये है कि या तो सबसे ऊपर या सबसे नीचे, तो दोनों के लिए अतिकारी वर्ड ही यूज किया हुआ है, ठीक है। तो अतिकारी आते ही आप समझ जाएंगे ना तो लोअर ना हायर, बीच का औसत वाला हम क्या करेंगे, सेलेक्ट करेंगे, और अतिकारी को क्या कर देंगे, हटा देंगे, प्रकृति हटाएगी, हमारी तो क्या ही औकात। जन्म के समय औसत भार, जैसे उदाहरण हम एक ले लेते हैं, मैं आपको और अलग सा उदाहरण भी दूंगी, ठीक है। जन्म के समय औसत भार यानी कि तीन से चार केजी के बीच के मानव शिशु की उत्तरजीविता, उत्तरजीविता का मतलब जिंदा रहने की कैपेसिटी, फिटनेस के अवसर बहुत कम है अथवा बहुत ज्यादा वजन वाले शिशुओं की अपेक्षा अधिक होते हैं। क्या कह रहा है ये कि अगर हम ऑब्जर्वेशन करेंगे, आपके आसपास इतने बच्चे पैदा होते हैं और हालांकि आपकी उम्र अभी छोटी है तो इतना एक्सपीरियंस आपको नहीं हुआ है, और मैंने जो देखा है, और अगर आप किसी नर्स से या किसी डॉक्टर से भी कंसल्ट करेंगे तो वो आपको बोलेगा कि अगर किसी बच्चे का बहुत ज़्यादा वेट है, जैसे कि तीन, साढ़े तीन या चार किलो वेट है, ठीक है, और किसी बच्चे का बहुत कम वेट है जैसे डेढ़ दो किलो, तो कौन सा बच्चा जिंदा रहता है? ना तो ज़्यादा वेट, वेट वाला बच्चा जिंदा रह पाता है, मतलब जिंदा इन द सेंस कि, अ, हम हेल्दी की बात कर लेते हैं, जिंदा तो चलो छोड़ दो, हेल्दी फिटनेस की बात कर लेते हैं कि हेल्दी बच्चा कौन सा होगा। क्योंकि जो ज़्यादा वेट के बच्चे होते हैं, आपने सुना होगा कि कई बार किसी को सुन कहते हुए कि बच्चे का वेट ज़्यादा था तो फिर सिजेरियन करना पड़ा, या बच्चे का वेट ज़्यादा था तो कॉम्प्लिकेशंस हो गई। तो ज़्यादा वेट वाले बच्चे भी क्या कर रहे हैं, कॉम्प्लिकेशंस कर रहे हैं, और लोअर वेट वाले जिनका डेढ़ दो किलो वेट है, जिसको हम अंडर वेट भी कहते हैं, उनको फिर वो अलग से चैम्बर में रखा जाता है, उनको ऑक्सीजन दी जाती है, है ना। वो कहते हैं कि वो प्री मिच्योर हो गए हैं, उनका वेट कम है तो वो एनवायरनमेंट में सर्वाइव नहीं कर पा रहे। तो ना तो ज़्यादा वाला ना कम वाला, ये दोनों ही प्रकृति में क्या कर रहे हैं, नुकसान पहुंचा रहे हैं। मतलब इसमें भी कॉम्प्लिकेशंस है, कठिनाई है, और लोअर वेट वाले बच्चों में भी डिलीवरी के टाइम कॉम्प्लिकेशन है। लेकिन एक बीच का लेवल अगर आप देख ले कि बच्चा अगर दो से तीन या साढ़े तीन किलो का बच्चा है तो उसकी डिलीवरी में ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं आती है, मतलब वेट से रिलेटेड दिक्कत नहीं आती है। वो दूसरी दिक्कतें आ सकती है, वो बोलते हैं वोकल कॉर्ड फंस गई और ये अम्बिलिकल कॉर्ड फंस गई और ऐसा वैसा, ठीक है। लेकिन वेट को हम देखें तो जो नॉर्मल वेट वाले यानी इंटरमीडिएट वाले होते हैं दो से साढ़े तीन या तीन के आसपास, तो उनका जो है उनमें कॉम्प्लिकेशंस कम आती। मतलब क्या किया प्रकृति ने, हायर वाले को भी एक तरफ कर रखा है, लोअर वाले को भी एक तरफ कर रखा है। सिलेक्शन किसका हो रहा है, जो इंटरमीडिएट है, ठीक है। यही उत्तर यही ये कह रहा है कि भाई तीन से चार के बीच के जो मानव है उनकी उत्तरजीविता के अवसर जो है वो बहुत कम वेट वाले या बहुत ज्यादा वेट वाले बच्चों के, भाई यहाँ पे तीन से चार लिखा हुआ है क्योंकि एनसीईआरटी तीन से चार लिख रही है, बाकी आप अगर अपने आसपास देखोगे तो चार किलो का बच्चा तो शायद आपने भी नहीं देखा होगा। चार किलो को तो हम ओवरवेट ही मानते हैं, है ना। चार किलो के बच्चे में तो कॉम्प्लिकेशंस आती है। जो जनरल एवरेज हम मानते हैं वो दो से साढ़े तीन किलो, और वो भी तीन किलो, साढ़े तीन में भी कॉम्प्लिकेशंस आने लग जाती है, ठीक है। चलो तो इसका एक और उदाहरण मैं आपको दे देती हूँ जो हमने पढ़ा हुआ है, हमने पढ़ा है तो जल्दी याद होगा, इसमें अगर जैसे कोई दिक्कत है तो एक और उदाहरण मैं आपको दे देती हूँ। याद करो वो पुरानी क्लासेस जब हमने सिकल सेल एनीमिया पढ़ा था। हम्म सिकल सेल एनीमिया में हमने पढ़ा था कि इसमें तीन तरह के हमें जो है जीनोटाइप मिलते हैं। एक हमने देखा था कि H B A H B A type का मिलता है जो सामान्य होता है, इसको सिकल सेल नहीं होता, ठीक है, सामान्य प्रकार का जिसमें कोई सिकल सेल की बीमारी नहीं होती। एनसीईआरटी का डायग्राम भी समझाऊंगी, अभी बनाने वाली हूँ वो मैं जो वहां पे दे रखा है, लेकिन वो आधा दे रखा है और एक ही कलर में दे रखा है, पता ही नहीं चल रहा है कि क्या है। हम अलग-अलग कलर में बनाएंगे और आप नोटबुक में भी इसको अलग-अलग कलर में बनाएंगे, इसके आप ध्यान रखेंगे, वरना एग्जामिनर को भी पता नहीं चलेगा कि आपने क्या बनाया। एक तो ये जो सामान्य थे, दूसरे एक ऐसा वाला बनाया था जिसपे सिकल सेल का जीन आ जाता है, जो हम बोलते हैं खराब जीन आ जाता है, और एक जीन अच्छा होता है, मतलब मदर से उसको सिकल सेल मिला है, फादर वाला अच्छा जीन मिला है उसको। और दूसरे ये कि दोनों ही कैसे हो, सिकल सेल वाले हो, है ना। इससे आपकी पुरानी बातें भी थोड़ी रिवाइज हो जाएगी। तो ये तो क्या होता है, सिकल सेल डिजीज लेकर पैदा होता है, दोनों ही इसके खराब है, और ये क्या मृत्यु को प्राप्त करेगा। मैं सिकल लिख दूं सिर्फ, ये तो भाई डेथ होगी इसकी, तो आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों। और ये होते हैं मध्यम वाले, जिसको हम बोलते हैं ये कैरियर का काम करते हैं। याद आया कुछ? मध्यम वाले, ठीक है। अब मेरी बात को ध्यान से सुनना, ये सामान्य है यानी अति वाले हैं, एक्सट्रीम है ये, जिसको हम बोल रहे हैं कि हम लोअर को भी एक्सट्रीम बोलेंगे और अपर को भी। तो ये वाले तो क्या है, अति, अतिकारी वाले हैं, एक्सट्रीम वाले। ये भी अतिकारी वाले हैं, एक्सट्रीम वाले। दोनों जीन इसके खराब, दोनों जीन इसके अच्छे, इसीलिए इसके दोनों जीन अच्छे हैं, इसके दोनों जीन खराब है। मध्यम आकार का ये है, इसके क्या फायदे हैं? देखो इसका तो ये नुकसान है कि ये तो मर जाएगा, लेकिन सिकल सेल एनीमिया में शायद मैंने आपको बताया है या नहीं, मुझे ये नहीं याद है, नहीं बताया है तो अब नोट कर लेना इसको, कि सिकल सेल जो कैरियर होते हैं जिनमें डिजीज नहीं होती लेकिन वो जीन को कैरी करते हैं, जनरली हमने कहा था कि औरतें इसको कैरी करती है, तो उनको एक फायदा होता है इनके कंपैरिजन में जो सामान्य है। क्या कि भाई उनको मलेरिया बहुत कम होता है। जो सिकल सेल हेट्रो टाइप के होते हैं ना, विषम युग्मजी जिसको हम बोलते हैं, ये विषम युग्मजी है क्योंकि इनमें एक सिकल सेल का जीन है, तो इनको मलेरिया बहुत कम होता है। क्यों? क्योंकि मलेरिया क्या काम करता है, मलेरिया का अपना जनन जो है, मलेरिया जो है वो ब्लड पे ही जिंदा रहता है। भाई इनकी तो आरबीसी ही थोड़ी सी टेढ़ी मेढ़ी है, इनकी तो बहुत खराब है, ये तो मर ही जाएंगे। इनकी में जीन खराब है तो थोड़ा बहुत आरबीसी में चेंज है, और इनकी तो साफ सुथरी है तो इनको तो मलेरिया होना ही है अगर अटैक हुआ तो। इनको मलेरिया से सुरक्षा मिलती है। ये आप अगर वहां पे भी नहीं लिखा है तो लिख ले, आ, हो सकता है मेरे ध्यान से रह गया हो। मलेरिया से सुरक्षा मिलती है क्योंकि मलेरिया जनन जो है वो आरबीसी के अंदर करता है। अब आरबीसी ही हंसियाकार हो गई है तो एक फायदा भी होता है इन कैरियर वालों को, इनको भी होता है, इनको तो मलेरिया होगा ही, लेकिन ये दूसरी सिकल सेल से मर जाएंगे, ठीक है। चलो, तो प्रकृति क्या करती है, ना तो इसको सेलेक्ट करती है ना ही इसको। अगर आप क्रॉस करेंगे यानी कि ऐसे पेरेंट्स का क्रॉस कराएंगे जिसमें कि एक कैरियर हो या एक सामान्य हो या दोनों कैरियर हो या दोनों सामान्य हो, जब भी हम करवाते हैं तो हम हमारी जनरेशन में यानी प्रकृति में ये देखते हैं कि प्रकृति में ना तो ज्यादा सामान्य वाले हैं न ही ज्यादा सिकल सेल वाले हैं। जब हमने जनरेशन टू जनरेशन ये सिकल सेल एनीमिया के क्रॉस करवाए तो हमें मिला कि सबसे ज्यादा हमें ये मिलते हैं कैरियर वाले, यानी कि ना तो ये वाला ना ये वाला, बीच का कुछ मिलता है। और यही हम कह रहे हैं कि प्रकृति क्या कर रही है, स्टेबलाइज कर रही है, मतलब बैलेंस बना रही है, क्योंकि इनको फायदा भी है मलेरिया से, तो ये मरेंगे नहीं, इनको बीमारी नहीं है, लेकिन इनको मलेरिया से फायदा है, है ना। तो सारी जो है एक तरह से हम देखा जाए तो सबसे ज्यादा फायदेमंद कौन है प्रकृति के लिए, ये, क्योंकि ये ज्यादा जिंदा रहेंगे। ये मलेरिया से मर सकते हैं, सिकल सेल से नहीं मरेंगे। ये सिकल सेल से मर जाएंगे, लेकिन इनको तो भाई मलेरिया भी नहीं होगा, सिकल सेल भी नहीं है, सिर्फ कैरियर है, तो इनके जिंदा रहने के चांसेस बहुत ज्यादा है।
है ना। तो ये जो है मध्यम आकार को सेलेक्ट करते हैं। अब इसका ग्राफ कैसे बनेगा, तो पहला वाला ग्राफ जो है वो ऐसा बनाएंगे हम, नॉर्मल वाला। आपको ये ग्राफ बनाना है, ऐसे मजाक मजाक में मैं काम नहीं कर रही, ठीक है। ये तो इसका एक्सट्रीम, ये मध्यम है, बीच का कोई ग्राफ का पिक है। इधर क्या होंगे, इधर सबसे ज्यादा होंगे आपके, मैं व्हाइट लाइन से बना रही हूं, ये कौन है, ये आपके हैं H B A, H B A वाले। इसको मैं ग्रीन से बनाऊंगी। ये हो गए आपके एच बी एस और एच बी एस वाले जो सिकल सेल। ये बीच के कौन है, ये है आपके एच बी एस और एच बी ए वाले। अब प्रकृति ने क्या चेंज कर दिया, इस ग्राफ को शिफ्ट कर दिया है। कैसे शिफ्ट कर दिया है कि अब जो ग्राफ बन रहा है उनमें क्या है, इंटरमीडिएट बहुत ज्यादा है। इस ग्राफ में चेंज देखना है अब आपको कि कैसे चेंज हुआ प्रकृति में, कैसे प्रकृति ने चयन किया, कैसे प्रकृति ने चयन किया, दोनों को हटा देगी एक्सट्रीम्स वालों को। तो अब मैं जो ग्राफ बना रही हूं येलो से बना हुआ है ना, ये देखो ऐसा कुछ। अब ये कौन है, इसको ऊंचा भी बनाना है, मैंने ऊंचा जानबूझ के बनाया है, ठीक है। ये कौन है, एच बी ए और एच बी एस वाले, जो कि सबसे ज्यादा हमें प्रकृति में मिलेंगे और सरवाइव करेंगे। मिलेंगे इन द सेंस कि जिंदा रहने की उत्तरजीविता, जो कि डार्विन कहते हैं कि उत्तरजीविता इनकी ज्यादा है। सबसे कम कौन हो गए भाई, ये वाले, ये सबसे कम जिंदा रहेंगे क्योंकि इनको या तो मलेरिया हो जाएगा अगर सिकल सेल नहीं हुआ तो, खुदा ना खास्ता कभी मच्छर ने काट लिया तो, और ये भी कम हो जाएंगे क्योंकि ये तो सिकल सेल से ही मर जाएंगे। इसको हमने ग्रीन से बनाया था, ग्रीन से बना दो, H B S H B S. आई समझ में कुछ बात कि कैसे प्रकृति ने मध्यम आकार को सकते हो। तो प्रकृति ने क्या कर रखा है, बैलेंस कर रखा है, ना तो इधर वाला है ना इधर वाला, बीच का कोई, ठीक है। इस एग्जाम्पल से आई होप मैंने आपको बहुत अच्छे तरह से समझा दिया होगा और इसको ध्यान से सुने पूरी क्लास को, क्योंकि मैं फिर से कहूँगी आपकी एनसीईआरटी की जो ओरिजिनल बुक है, जिनके पास जिनके पास रेफरेंस है उनको तो पता नहीं, बाकी जो ओरिजिनल गवर्नमेंट स्कूल में जो बच्चे पढ़ते हैं, जो बिल्कुल एनसीईआरटी की प्योर बुक यूज़ करते हैं, उनमें तो माथा ही खपा लेना बस, और कुछ नहीं कर सकते, सिर्फ डायग्राम है वहाँ पे। किसी एकदम अलग दूसरे टाइप का पढ़ने वाले हैं जिसको हम कहते हैं दिशात्मक या डायरेक्शनल। अब देखो डायरेक्शन है, मतलब डायरेक्शन ऐसा तो नहीं होगा इधर भी जाएगा इधर भी जाएगा, किसी एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में ही जा सकता है आदमी।
है ना। तो इसकी भी नाम से आपको समझ में आ रहा होगा कि ये या तो किसी एक्सट्रीम की तरफ जाएंगे, वो किसी भी एक्सट्रीम, या तो लोअर एक्सट्रीम की तरफ जाएंगे या फिर हायर एक्सट्रीम की, दिशा एक ही हो सकती है, दो नहीं हो सकती, ठीक है। तो ये दिशा वर्ड से आप याद कर सकते हैं। एकदम अलग या अतिकारी लक्षण प्रारूप के पक्ष में हुए चयन को, ये किसको सेलेक्ट करेगा? एक्सट्रीम वाले को। अब कौन सा एक्सट्रीम सेलेक्ट करेगा डिपेंड वो नेचर करेगी कि लोअर वाला कर रहा है या अपर वाला कर रहा है, ठीक है। दिशात्मक मतलब एक किसी एक दिशा में ही जा सकता है, वो तो मीडियम पे जा रहा था। इनमें क्या होगा, पक्ष में चयन से वितरण वक्र उसी दिशा में खिसक जाता है, यही दिशात्मक चयन है। अब जो ग्राफ है वितरण वक्र जो हम बनाएंगे, हम ये हम वक्र कि वो किसी एक दिशा में शिफ्ट हो जाता है, अब चाहे वो लोअर केस वाले में हो चाहे वो अपर। एग्जाम्पल देखेंगे अभी हम, जैसे जीवाणुओं में एंटीबायोटिक्स के लिए, ठीक है, कोई बैक्टीरिया है वो किसी एंटीबायोटिक से मर जाता था, लेकिन अब धीरे धीरे उसने अपने आप में ऐसे चेंज कर दिए कि वो उसको कोई एंटीबायोटिक से फर्क नहीं पड़ता। और दूसरा जो मैंने आपको बहुत बार बता दिया, कीटों में कीटनाशियों के लिए उत्पन्न प्रतिरोधकता, जिसका एग्जाम्पल हमने मच्छर से लिया था कि डीडीटी से मच्छर जो है और मॉस्क्यूटो या आप जो मच्छर मारने की दवाइयाँ लगाते हो, अब उनसे मच्छरों को कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि वो एक्सट्रीम लेवल पर चले गए हैं, उन्होंने अपने अंदर ऐसे जीन चेंज कर दिए हैं, ऐसी प्रतिरोधक क्षमता उत्पन्न कर ली है कि अब उन्हें उस दवाइयों से कोई फर्क नहीं। अच्छा मोर्टिन लगाएगा, लगा, कोई फर्क नहीं, वो उसके वहीं आपको दिखेगा, मैंने देखे भी हैं, वो वो चलता रहेगा मोर्टिन, उसके ऊपर ही मच्छर घूमेगा ऐसे। मतलब देखो तो सही, बहादुरी तो देखो उसकी। दिशात्मक चयन के उदाहरण हैं। शलभ द्वारा औद्योगिक मलिनता, ये हम पढ़ चुके हैं भाई, ये दोनों एग्जाम्पल मैंने आपको समझाए थे और एक साथ समझाए थे। वो मॉथ वाला इंडस्ट्रियल मेलानिज्म वाला कि पहले जो इंडस्ट्री जब नहीं थी तो वो पेड़ पे लाइकेन्स उगा करते थे और सफ़ेद वाले मॉथ थे, काले वाले मॉथ कम थे, याद आ रही है वो कहानी? वही ये दो एग्जाम्पल आपको इसमें लिखने हैं, इसीलिए आपको वही एग्जाम्पल बता रहे हैं जो हमने पहले पढ़े हुए हैं, है ना। कोई नया एग्जाम्पल ऐड करने का थोड़ा सा आपको याद करने का बर्डन बढ़ जाएगा। चलो अब इसको एक्सप्लेन कर लेते हैं। एनसीईआरटी का पिक्चर मैंने यहाँ पे इसलिए नहीं लगाया क्योंकि मैंने आपको बता दिया कि उसमें एक ही कलर में दे रखा है, कुछ पता ही नहीं चल रहा है, ठीक है। इसीलिए आप ये वाला बनाएंगे तो थोड़ा सा आपको सुकून मिलेगा मन को, और तो क्या मिल सकता है, है ना, नंबर तो मिलेंगे ही मिलेंगे। चलो क्या है उदाहरण किसका लूं मैं, वही मौत वाले का ले लेते हैं, ठीक है, औद्योगिक मलिनता वाला।
मलिनता या मिलनता, जिसको हम इंडस्ट्रियल मेलानिज्म कह रहे थे। क्या हुआ कि पहले वाला ग्राफ कैसा था, जब इंडस्ट्री कम थी, है ना, इंडस्ट्रियल कम थी, यानी कि हमने कौन सा ईयर लिखा था, एटीन फिफ्टी वाला। हालांकि यहाँ पे आपको वो ईयर मेंशन नहीं करना है, जस्ट मुझे थोड़ा सा क्लिक कर गया तो मैंने आपको बता दिया। ये पहला वाला ग्राफ है जिसमें वाइट वाले मॉथ जो थे वो बहुत ज्यादा थे। आप चाहे तो एक जैसा भी बना सकते हैं, मैं थोड़ा सा दिखाने के लिए कि ये चीज कम है इसलिए इसको थोड़ा सा नीचे बनाया, और यही बेटर तरीका है बनाने का। अब देखना यहाँ पे कौन है, सारे के सारे वाइट वाले, जिसको मैंने कहा था कि आपको ग्रे भी लिखा हुआ मिल सकता है किसी बुक में, है ना, धूसर सफेद, ये मैं आपको उस दिन भी बता चुकी, कई बुक में ग्रे लिखा हुआ है, कहीं में सफेद लिखा हुआ है। ये वाले मॉथ मिलते थे, शलभ, ठीक है। और जो दूसरे वाले ब्लैक वाले थे वो कम मिलते थे। क्यों कम मिलते थे, इसका रीजन हमने वहां पढ़ा था, क्योंकि पेड़ों पर क्या उगे हुए थे, लाइकेंस उगे हुए थे, और लाइकेंस में सफेद वाले जो शल्क थे वो छुप जाया करते थे, सेम दिखते थे, तो उनको पक्षी उनको देख नहीं पाते थे। और काला वाला सफेद पे अलग ही दिखेगा, लाइकेंस थोड़े से ग्रे वाइट कलर के होते हैं, है ना। देखे हैं क्या लाइकेंस आपने? इलेवेंथ वालों को दिखाए थे मैंने जब उनके लाइकेंस आए थे प्रैक्टिकल। इलेवेंथ में बहुत ऐसी चीज़ें हैं जो दिखाई जा सकती है, और अभी उनका चल रहा है प्लांट वाला लेक्चर, तो गजब उनको दिखाई जा रही हूँ मैं, प्लांट ही प्लांट दिखाई जा रही हूँ, किसमें कैसा अरेंजमेंट है, क्यों है, प्रैक्टिकल करके। तो वहाँ पे दिखाया हुआ है मैंने लाइकेंस वाला टॉपिक है, आप चाहें तो देख सकते हैं, लाइकेंस वाला टॉपिक है और उसमें मैंने लाइकेन को दिखाया हुआ है, ठीक है। चलो अभी क्या है, आपने देखा भी होगा आपके घर में अगर पत्थर चट्टा नाम से कोई मसाला मिलता हो, वो मसाला लाइकेन ही होता है एक्चुअली, उसको स्टोन फ्लावर भी कहते हैं इंग्लिश में, वो लाइकेंस ही होता है, उसको सुखा के हम मसालों की तरह काम में लेते हैं, ठीक है। चलो अब प्रकृति ने क्या किया है भाई, चेंज, ग्राफ बना लेते हैं। क्या हुआ जब कौन सा टाइम आया, 1920 वाला जो हमने वहां पे पढ़ा था कि औद्योगिकरण हो गया, बहुत सारी इंडस्ट्रियां बन गई, सल्फर का जो है वो सल्फर डाइऑक्साइड बहुत बढ़ गई, तो लाइकेंस मर गए। क्योंकि लाइकेंस क्या करते हैं, लाइकेंस सूचक होते हैं प्रदूषणकारी का, जहां प्रदूषण होता है वहां लाइकेंस मिलते ही नहीं। अब इंडस्ट्री बन गई थी तो प्रदूषण हो गया, प्रदूषण हो गया तो क्या हुआ, ग्राफ की शिफ्टिंग देखेंगे अभी आप।
ये लो जी, व्हाइट वाले तो गए, क्योंकि व्हाइट वाले अब काले पेड़ों पर बहुत बढ़िया से दिखने लग गए थे, उनके दिन भर आए थे क्योंकि औद्योगिकरण हो गया था और पेड़ पे से लाइकेंस खत्म हो गए थे। और पेड़ की छालें काली या भूरी होती है, तो अब उस पर सफेद मॉथ बैठेगा, सफेद वाला, तो बड़े अच्छे से दिखेगा। तो सफेद मॉथ जो है वो खाते गए, कम होते गए, और काले वालों ने मजे पड़ गए काले वालों के। ये लो जी, इनका ग्राफ जा रहा है ऊपर, काले वालों की संख्या बहुत बढ़ गई। ये हम पढ़ चुके थे 95, 90%, 5%, वो सारा हमने पढ़ा था। तो ये देखो क्या किया, ना तो इसने मीडियम वाला सेलेक्ट किया, ना इधर वाला सेलेक्ट किया, किसी एक दिशा में जा रहा है, मतलब इस दिशा से इस दिशा में शिफ्ट हो गया है, सफेद से काले की तरफ शिफ्ट हो गया है, टोटली शिफ्टिंग, यानी कि दिशात्मक है, ये किसी एक दिशा में जा रहा है, और कौन सी वाले में, काले वाले की तरफ। जरूरी नहीं है इधर भी जा सकता था, लेकिन इस केस में जो है वो क्योंकि सफेद वाले मर गए, काले वाले जिंदा रह गए, इसीलिए। ठीक है। ऐसा ही मच्छरों का भी आप बना सकते हैं जो डीडीटी से अब क्या हो गए हैं, प्रतिरोध हो गए। ठीक है, समझ आया अभी आपको कि कैसे क्या हुआ। तीसरा वाला हम देख लेते हैं विदारक चयन, यानी कि डिसरप्टिव सिलेक्शन। ये क्या है, सिंपल सा, उसने क्या किया, देखो तीनों सिंपल है। एक ने इंटरमीडिएट को सेलेक्ट किया, मध्यम वाले को, एक ने या तो इधर वाले को या इधर वाले को सेलेक्ट करेगा, दिशात्मक होगा। अभी तीसरा क्या करेगा, ये जो है ये पूरा इंटरमीडिएट को खा जाएगा। देखते हैं अभी क्या है, समझ में आता है। विदारक में औसत फिनोटाइप की अपेक्षा दो या अधिक अतिकारी, यानी कि दोनों तरह के एक्सट्रीम को क्या कर लेगा, सेलेक्ट कर लेगा। इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं, दो या अधिक का मतलब एक से ज्यादा, यानी कि ये इधर वाले को भी सेलेक्ट कर लेगा, हायर वाले को भी और लोअर वाले को भी सेलेक्ट कर लेगा, और मीडियम वाले को खा जाएगा। ठीक है, मीडियम वाले को खा जाएगा। फिनोटाइप का चयन होता है, अर्थात विदारक या विच्छेद चयन समष्टि को दो या अधिक अनुकूलित रूपों में विभक्त कर देता है। दो तरह के मिलेंगे हमें, हायर वाला भी दिख रहा है प्रकृति में, लोअर वाला भी मिल रहा है, और इंटरमीडिएट को खा गए, बीच वाले की कोई जगह ही नहीं है। कहाँ होता है ऐसा, जरा देखिए। स्टेविन ने सूरजमुखी की आबादी में दो ऐसे प्रतिरूप देखे जिसमें एक नम भूमि में मिल रहा था, मतलब एक तो पूरी गीली जगह पे और दूसरा वाला शुष्क जगह पे मिल रहा था, बीच का था ही नहीं कोई। जो ऐसी जगहों पे मिलता हो जैसे एम्फीबियंस है, या तो मछलियां पानी में रहती हैं और पक्षी हवा में, रेप्टिलिया जमीन पर रहते हैं, पक्षियों को छोड़ दो, रेप्टिलिया, और बीच का हमारे पास क्या है, एम्फीबियंस जो दोनों जगह रहते हैं। इसका बीच का कोई है ही नहीं। पहले वाले में बीच का सेलेक्ट करना है, दूसरे वाले में दिशात्मक वाले में किसी एक दिशा में जाएगा, चाहे इस वाले अति पे जाए या चाहे उस वाले पे। और इधर वाला क्या करेगा, दोनों अति को सेलेक्ट कर लेगा, मीडियम वाले को नीचे गिरा देगा। ग्राफ भी ऐसे, ग्राफ याद कर लोगे सिंपलीफाई हो जाएगा, ठीक है। और इनको याद, दो याद कर लिया आपने नाम से, स्थायित्व से बैलेंस संतुलन किया, दिशात्मक किसी एक दिशा में गया तो तीसरा वाला बचा ही क्या, दोनों को सेलेक्ट करने वाला। इसका उदाहरण, एक और उदाहरण आप लिख लो, सबके एक एक बताएं तो फिर ये बुरा मान जाएगा, मेरा तो एक्स्ट्रा उदाहरण बताया ही नहीं, तो फिर मैम गुस्सा हो जाएगा ये, फिर मैम को भुला देगा, है ना। ये दुश्मनी निकालते हैं फिर बाद में याद नहीं आते, बोलते हैं अच्छा मेरे को उदाहरण नहीं दिया, अब मैं तुझे सब भुला दूंगा, तो ये भुला देते हैं, इसलिए इनको नाराज नहीं कर सकते। दूसरा उदाहरण मैं ये दे सकती हूँ, वो मॉथ वाला ही देंगे, लेकिन थोड़ा सा डिफरेंट टाइप का मॉथ देंगे। देखो तीन तरह के मॉथ के हमारे पास जीन है। पहला वाला जो है यहाँ पे लिख दूं, एक तो है बीबी, जिसको हम बोल देते हैं कि ये सफेद मॉथ है। आप काला भी लिख सकते हो, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है, है ना, क्योंकि बी कैपिटल है तो काला लिखेंगे तो ज़्यादा सही रहेगा। अगर मेंडल जी के कदमों पर चलें तो फिर कैपिटल वाले को उसके अक्षर से ही लिखें तो काला। एक होगा बीच वाला, जिसको मैं बोल सकती हूँ कि ग्रे कलर बोल सकते हैं या ब्राउन बोल दो, भूरा, जो काले और सफ़ेद के बीच का होता है। और तीसरा होगा बिल्कुल ही छोटे छोटे वाले दो, जिसको हम बोल देते हैं सफ़ेद। हाँ जी, अब क्या करना है हमें, बीच वाले को पूरा गायब ही करना है ना, दोनों को सेलेक्ट करना है, यही है कह रहा है, दोनों एक्सट्रीम को सेलेक्ट करके बीच वाले को कल्टी दे देने का। ग्राफ कैसा बनेगा, ये आओ इधर, ये पहले वाला ग्राफ है, व्हाइट में बनाए इसको, ये जी है पहले वाला ग्राफ। इसमें ये कौन से हैं, एक्सट्रीम वाले दोनों, यानी कि मैं इधर ले लेती हूँ कालिए को, ठीक है। दूसरे में मैं गोरे वाले को लूंगी, जिसको मैं पीले से बना देती हूँ, सफेद वाले को, ठीक है। लिख लेंगे ना आप, ये सफेद है वो काला है। थोड़ा सा और बड़ा कर देते हैं। बीच वाले कौन है, बीच वाले भूरे हैं, ये लो भूरा, ये भूरा है। क्या किया इन्होंने, चालाकी प्रकृति ने, कि पहले वाले में हर जगह इंटरमीडिएट को सेलेक्ट करूं क्या मैं, इस बार मैं भी क्या करूंगी, कल्टी मारूंगी। तो ये लाइन लगा दो, ये लिख दो भाई, आ जाओ इधर। ग्राफ कैसा बनेगा, बीच वाले को गायब करना है तो दो बड़े ग्राफ, बीच वाला सा छोटा और फिर बड़ा। आप इसको एक जैसा बना देना अगर लेवल पे नहीं बनाए तो, ठीक है। ये हो गया हमारा काला, ये हो गया हमारा सफेद, ये हो गया हमारा सफेद और ये बेचारा गरीब भूरा जो नीचे जा चुका है। अब ग्राफ देखा आपने कैसे बदल गया। तो इंटरमीडिएट को गायब करना है। यहाँ पे लिख सकते हो आप कि मध्यम लक्षण जो है, जिसको हम वहां पे माध्यमिक लिखते आए हुए हैं, औसत लिखते आए हैं, वो वाला वर्ड भी आप यूज सकते हैं, को हटा देंगे, हटा देती है प्रकृति। चलो फुटो यहाँ से, कोई बीच बीच का नहीं है। आ जाओ, समझ में आ गई ये बात। अब मेरे हिसाब से मैंने आपको अच्छे से समझा दिया। आपको ये ग्राफ बनाया है मैंने, ऐसे मजे मजे में नहीं बनाए हैं, सबको ग्राफ बनाने हैं क्योंकि एनसीईआरटी में एक एक ग्राफ बने हैं, वो भी कुछ काम के नहीं। ठीक है, चलो ये लिखना भी है सभी को, अपन ऐसे टाइम पास नहीं कर रहे थे। प्राकृतिक चयन द्वारा होने वाले विकास की क्या आवश्यकता है? भाई प्राकृतिक चयन तो होता है, लेकिन क्या आवश्यकता है? ये आवश्यकता है हम पढ़ चुके हैं डार्विन वाले में, फिर से एक बार रिवाइज कर देते हैं क्योंकि बुक में अलग से दे रखी है। विभिन्नताएं होनी चाहिए, सबसे पहला तो समष्टि के सदस्यों में विभिन्नताएं होनी चाहिए कि कोई भी जीव अगर रह रहा है और अगर पास वाला एनवायरनमेंट चेंज हो गया है और वो अपना ऐसे ढीठ बना रहे कि नहीं चाहे एनवायरनमेंट कैसा भी चेंज हो जाए, आंधी आए, तूफान आए, कुछ भी आए, मैं ऐसा ही रहूंगा, तो फिर मैंने आपको वो एक रूल बताया था कि परिवर्तन प्रकृति का नियम है। अगर आप प्रकृति के साथ परिवर्तित नहीं हुए तो फिर आपका भगवान ही मालिक है, सबका मालिक एक। कौन है सबका मालिक एक? गूगल। ठीक है, चलो तो क्या है, ये भिन्नताएं आनी चाहिए कि उसको प्रकृति के हिसाब से चेंज करना पड़ेगा अगर प्रकृति में कोई चेंज हो रहा है। दूसरी बात, विभिन्नताओं की वंशागति होनी चाहिए कि खुद में चेंज करके खुश नहीं हो जाने का, अरे वाह मैंने तो प्रकृति को हरा दिया, अपने आप में चेंज कर दिया। अपनी जनरेशन को भी पास करना है, क्योंकि तेरे जिंदा रहने से क्या होगा, आगे जब तक जनन नहीं होगा और जनन में वो लक्षण नहीं जाएंगे तो वो लोग कैसे सर्वाइव कर दे करेंगे या वो कैसे जिंदा रहेंगे। ठीक है, तो विभिन्नताओं का क्या होना है, जनरेशन टू जनरेशन जाना है, यानी कि वंशागति होना है, इनहेरिटेंस होना है। ठीक है, जीव के लिए उपयोगी विभिन्नताएं वंशागत होनी चाहिए, अर्थात भिन्नताओं का आनुवंशिक कारण होना चाहिए। मतलब वो जो चेंज इसने किया है वो कैसा होना चाहिए, जीन्स में होना चाहिए, तभी वो आगे पीढ़ी में जाएगा। फिजिकली है अगर जीन्स में कोई चेंज नहीं किया है तो फिर उसी तक सीमित रहेगा। तीसरा क्या है, जीवों की भिन्न अनुकूलनशीलता, जीवों की उपयुक्तता इन विभिन्नताओं के अंतर पर निर्भर करती है। ठीक है, जीवों में भिन्न भिन्न अनुकूलनशीलता कि अब वही जैसे जैसे जो एनवायरनमेंट चेंज होगा, आपने जो अपने आप में चेंजेस किए हैं उनको आगे तक लेकर जाना और आगे भी प्रकृति के हिसाब से चेंज करते रहना। ठीक है, फिटनेस प्रोवाइड कराना। भिन्न प्रजनन, बेहतर रूप से अनुकूलित जीव प्रजनन द्वारा जननक्षम संपत्ति संतति बनाते हैं। संपत्ति बोल दिया, मैम को प्रॉपर्टी बहुत चाहिए, ठीक है। चलिए, भिन्न भिन्न प्रजनन यानी कि आपको क्या करना है, ऐसा नहीं जैसे मैंने आपको बताया था कि निकोबार, अंडमान निकोबार या जो ट्राइबल एरियाज हैं वहाँ पे अपनी ही जाति में शादियाँ करते रहते, तो उनका जो जीन है वो एक जगह पे क्या हो चुका है, बंद हो चुका है, वेरिएशंस नहीं आ रही, क्योंकि वो वहीं के वहीं भाई बहनों में, कजिन्स में शादियाँ करवा रहे हैं। ये आपको अंडमान निकोबार वाला एग्जाम, आपको रैंडमली क्या करनी है, मैटिंग करनी है। अब ऐसा आप नहीं कह सकते कि आज मैं घर से बाहर निकली, अरे कोई ठेला गाड़ी वाला जा रहा है इसी से शादी कर लेती हूँ, ऐसा रैंडम में नहीं कहा मैंने। रैंडम का मतलब आपको ऐसे नखरे नहीं करने कि मैं जो है वो लंबे से शादी करूँगी, या मैं जो है वो मोटे से शादी करूँगी, या मैं जो है वो इससे गोरे से तो गोरे से। रैंडम मेटिंग्स जब तक नहीं होगी, अगर आप बाउंडेशंस कर दोगे कि हम इसी एरिया में, इसी कास्ट में, मेरे इसी मोहल्ले में है शादी करूंगी, तो फिर वो क्या हो जाएगा, बाउंडेशंस हो जाएगी, वो सबके लिए, किसी एक के लिए नहीं। सब अगर ऐसा करने लग जाए तो आपको क्या करना पड़ेगा, भिन्न प्रजनन करना पड़ेगा, मतलब मैटिंग्स में वैरायटी लेकर आनी पड़ेगी कि आपके जो नए कैरेक्टर हैं और सामने वाले के जो नए कैरेक्टर हैं उनसे कुछ नया बनाए। चलो कुछ नया करते हैं वाला ऐड तो देखा ही होगा आपने। <laughs> मैम आप ऐड, ठीक है, चलो समझ गए होंगे ऐड को, आ जाओ, समझ गए अभी आप कि क्या हमने पढ़ा, यही कारण है। और इसी के साथ जो है आज हमारा लेक्चर जो है यहीं पे ख़त्म होता है। ऐड समझ में आया या नहीं मुझे नहीं पता, पर ठीक है चलो। जो चैप्टर का चल रहा है बढ़िया ही चल रहा है, और अब जो आने वाली चीज़ें हैं वो भी अच्छी ही हैं, है ना। हमें हमारा विकास पढ़ना है कि कैसे हम विकसित हुए, ज़्यादा क्यूरियोसिटी तो आपको इसी की होगी। तो मिलेंगे अगले वीडियो लेक्चर में कुछ नई कहानियों के साथ, कुछ नए ऐड के टाइटल के साथ।